नमस्कार जी, स्वागत है आप लोगों का इस फीडबैक वीडियो में। जो पुराने लोग हैं वो लोग जानते हैं कि भाई फीडबैक वीडियो क्या होता है। ये बात है उन दर्शकों के लिए जो लोग नए आए हैं। फीडबैक वीडियो भाई एक सिंपल सा खेल है जहां पर आप अपनी पिक्चर्स मुझको भेजते हो और फिर मैं उसके ऊपर अपनी राय देता हूं, आपको मोटिवेट करता हूं, डीमोटिवेट करता हूं ताकि आपका काम सुधर सके। फीडबैक वीडियो में पार्टिसिपेट करने का सिंपल सा तरीका है, आप मेरे इंस्टाग्राम के अकाउंट से जुड़े रहिए, वहां पर मैं समय-समय पर आपको सूचना देता रहूंगा कि अगला फीडबैक वीडियो कब आने वाला है और उसके क्या रूल्स हैं और आप किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हो। Ashok Verma का फीडबैक वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मैं यहां पर किसी को कोई मक्खन नहीं लगाता, मुझे सिर्फ आपकी Photography से लेना देना है। अगर आप गलत कर रहे हो तो मैं गलत बताऊंगा, अगर आप सही कर रहे हो तो आपको शाबाशी मिलेगी। हो सकता है आप थोड़ी देर के लिए डिमोटिवेट हो, थोड़ी देर के लिए आपको बुरा लगे, लेकिन फायदा आपका ही होने वाला है। आज का जो फीडबैक वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि मैंने थीम को रखा है बिल्कुल ओपन, जिसमें कि हम हर तरह की पिक्चर लेंगे। आपका दोस्त, आपका यार, आपका हमदम, आपका प्यार, Ashok Verma. स्टार्ट करते हैं फीडबैक वीडियो। सबसे पहले लेते हैं हम पिक्चर मिस्टर आर्टिस्टिक बॉय की। उन्होंने ये ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर भेजी है जहां पर एक बिल्ली बैठी है और पीछे से लाइट है और अंधेरे में ली गई पिक्चर है, काफी ग्रेनी पिक्चर है, एक ईरी सी फीलिंग प्रोड्यूस करने की कोशिश करी है। बुरा मुझे ऐसा कुछ खास नहीं लगा, मतलब ऐसी पिक्चर नहीं है ये कि मैं इस पिक्चर को देखूं और मैं इसकी तरफ रुक कर कुछ सोचने के लिए मजबूर हूँ। हमेशा आपकी पिक्चर में कोई ना कोई एक ऐसी चीज़, कोई एक ऐसा एलिमेंट होना बहुत ज़रूरी है जिसकी वजह से लोग रुकें, उस पिक्चर की तरफ अट्रैक्ट हों। ठीक ठीक पिक्चर है, मतलब ऐसा कुछ फाड़ू काम नहीं करा है आपने, पर हाँ एक चीज़ जो है जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस पिक्चर में कि आपने एक्सपोजर सही से लिया है, हाइलाइट्स सही आ रही हैं, शैडोज भी अच्छी आ रही हैं। इसके बाद अगर मूव करते हैं हम अगली पिक्चर पे। ये पिक्चर है मिस्टर कॉस्मो निखिल की। ये पिक्चर मुझे बहुत बहुत इंटरेस्टिंग लगी है। इस पिक्चर में फ्रेम इन फ्रेम का यूज़ करा है, इस पिक्चर में एक ड्रामा है, इस पिक्चर में एक क्यूरियोसिटी है कि आप इस पिक्चर को देख कर रुकोगे ही रुकोगे। आप सोचोगे कि शायद ये कोई बंदा है या स्पाइडरमैन है जो किसी पर्दे के पीछे से झांक रहा है। तो आपका जो इंटरेस्ट है, जो आपका अटेंशन है, वो सीधा मेन सब्जेक्ट की तरफ जाता है और वहां पर जाकर आपकी आंख रुकती है और फिर आप सोचने के लिए मजबूर हो जाते हो। वो इस पिक्चर में बखूबी से करा गया है, जबकि ये सिर्फ एक बॉल है जो पीछे रखी गई है। तो चीज़ों को जब आप देखने लगते हो, चीज़ों को आप समझने लगते हो और चीज़ों को आप जानने लगते हो कि किस तरह से वो एक ऐसा एलिमेंट क्रिएट कर सकते हैं आप अपनी पिक्चर में, तो फिर खेल स्टार्ट हो जाता है। इस पिक्चर में सिर्फ एक एलिमेंट नहीं है, इस पिक्चर में दो एलिमेंट्स हैं। ऊपर स्पाइडरमैन है और नीचे स्पाइडरमैन के पैर भी दिख रहे हैं। तो बहुत अच्छी तरह से आपने ये कॉम्पोजिशन करा है, बहुत अच्छी तरह से किसी चीज़ को देखा, और एक्सपोजर वगैरह सब कुछ कंट्रोल में है। तो well done mister Cosmo Nikhil, और बाकी लोग भी इनसे सीख सकते हैं कि किस तरह से आप अपनी पिक्चर को स्ट्रांग बना सकते हैं। आपको मिलते हैं भाई 10 में से 10 पॉइंट। अगली पिक्चर की तरफ हम बढ़ते हैं और अगली पिक्चर हमारी है मिस्टर Street Photographer भैया। उत्तरी क्या नाम रखा है, Street Photographer भैया। इन्होंने अपनी पिक्चर में जक्स्टापोजिशन करने की कोशिश करी है। पहली बात तो ये पिक्चर थोड़ी सी ब्लर है और शार्पनेस में बहुत बहुत सी कमी है। ये शायद जो साइकिल वाला बंदा जा रहा है उसके सर के ऊपर से वो पेड़ निकल रहा है और वो क्लाउड्स हैं, मे बी वो कुछ सोच रहा है, वो चीज़ दिखाना चाहते थे। लेकिन मेरा ये सजेशन है कि अगर ये साइकिल वाले बंदे का मुंह दूसरी तरफ होता और ये जो पेड़ है और ये जो बादल हैं उसके सर के पीछे से निकल रहे होते तो ये पिक्चर बहुत स्ट्रांग बन सकती थी। और दूसरी चीज़ कि आपको अपने सब्जेक्ट के पास होना ज़रूरी था, क्योंकि इसमें जो ये ऊपर का हिस्सा है which is almost 50% of the picture, वो सब वेस्ट हो रहा है भाई, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है ना वो पिक्चर में कुछ ऐड कर रहा है। तो जो चीज़ पिक्चर में कुछ ऐड नहीं कर रही है उसको निकालो, फेंको, ख़त्म करो, डिलीट करो। इसके बाद आते हैं भाई हम ये वाली पिक्चर पे। ये पिक्चर है जतिन ओ फोटोग्राफर की। जतिन ओ फोटोग्राफर ने एक अच्छा कंपोजिशन करा है, पर मुझे समझ में नहीं आया कि इन्होंने पिक्चर को लेफ्ट और राइट से क्रॉप करा है। आप अपनी पिक्चरों को स्क्वायर फॉर्मेट में ना खींचें, आप जो एक यूजुअल साइज होता है टू बाई थ्री या थ्री बाई टू उसी में खींचें, हॉरिजॉन्टल खींचें या वर्टिकल खींचें, अच्छा रहेगा, आप उससे ज़्यादा सीखेंगे। क्योंकि इस समय आप क्या कर रहे हैं, आप जो अनवांटेड एलिमेंट्स हैं उनको काटने की कोशिश कर रहे हैं, और वो काटने की जो प्रक्रिया है वो आपको इन कैमरा करनी चाहिए। जब आप शूट कर रहे हो तब आपको क्रॉप करना है, तब आपको आगे जाना है, पीछे जाना है और अपनी पिक्चर को कंपोज करना है। Nice picture and nicely seen, पर मेरे हिसाब से अगर जो पीछे लाल रंग की गाड़ी खड़ी है वो ना खड़ी होती या उसके पास जो वो बंदा है वो भी नहीं होता, ये पूरी जगह खाली होती, तो ये पिक्चर और स्ट्रांग बन सकती थी। इसके बाद मूव करते हैं भाई अ, अगली पिक्चर पे। ये पिक्चर है प्रोडक्ट पिक्चर है और ये पिक्चर भेजी है mister F I P product fading memories. शायद ये दिखाना चाहते हैं कि भाई एक ज़माना था ये पुराने कैमरास चलते थे, याशिका का कैमरा है। लेकिन मेरे हिसाब से जब आप प्रोडक्ट Photography कर रहे हो तो आपकी पिक्चर में बहुत सारे डिटेल्स होने चाहिए, शार्पनेस होनी चाहिए, लाइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपने शायद ये पिक्चर मोबाइल से खींची है या पता नहीं कैमरा से खींची है, ऐसा कुछ इंटरेस्टिंग है नहीं इसमें। एक कॉन्सेप्ट होना बहुत ज़रूरी है, एक एस्थेटिक लुक होना बहुत ज़रूरी है। तो आगे से आप जब भी अपनी ऐसी कुछ पिक्चर्स करना चाहते हो तो इन चीज़ों का बहुत बहुत ध्यान रखो। Concept, mood and look of the picture बहुत ज़रूरी है।
इसके बाद हम मूव करते हैं भाई अगली पिक्चर पे। अगली पिक्चर है भाई प्रोटी हक की पिक्चर। क्या पिक्चर है, क्या लाजवाब पिक्चर है, one of the best picture which I received. ये वाले फीडबैक में बहुत अच्छी पिक्चर है, कलर्स का बहुत अच्छे से यूज़ करा है, प्रोसेसिंग अच्छी हुई है, चाहे ये मोबाइल से खींची है चाहे किसी भी कैमरा से खींची है, the final result is very good. ये पिक्चर अगर हम मैं बड़ी देख रहा हूँ तो भी मुझे अच्छी लगेगी, ये पिक्चर अगर मैं छोटी देख रहा हूँ तो भी मैं रुकूंगा, क्योंकि यहाँ पे जो कलर्स यूज़ हुए हैं वो बहुत अच्छी तरह यूज़ हुए हैं, green, red and plus skin tones. So बहुत अच्छी बैलेंस्ड पिक्चर है, नाइस पिक्चर, अच्छा पोस्चर है, सब कुछ अच्छा है इस पिक्चर में, कुछ ऐसा बेकार नहीं है। So well done mister Proti Haq. अगर मैं नाम गलत ले रहा हूं तो sorry sorry sorry, keep doing it and बढ़ते रहो, आगे चढ़ते रहो। इसके बाद लेते हैं हम ये वाली पिक्चर। ये अभिषेक मुखर्जी की पिक्चर है। इन्होंने भी रात को ये पिक्चर खींची है। एक बंदा बैठा हुआ है, गिटार बजा रहा है, बहुत फट चुकी है पिक्चर क्योंकि शायद मोबाइल से खींची है, एक्सपोजर या कैमरा, मतलब आपके कैमरा की शायद लिमिट ख़त्म हो चुकी थी। तो जब आप ऐसी पिक्चरें करना चाहते हो या ऐसी पिक्चरें खींचना चाहते हो तो प्लीज़ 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 अपने कैमरा को समझो, उसकी लिमिट्स को समझो, तभी आप एक अच्छी स्ट्रॉन्ग पिक्चर ला पाओगे। ये तो हुआ इसका टेक्निकल पार्ट। और दूसरी बात, कॉम्पोजिशन वाइज पिक्चर अच्छी है, लेकिन ठीक है, एक फीलिंग सी जनरेट कर रही है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर इस बंदे का पूरा हाथ दिख रहा होता, जो दूसरा वाला हाथ है जो कट रहा है, और आप थोड़े पीछे होते तो ये शायद पिक्चर और अच्छी हो सकती थी और स्ट्रांग लग सकती थी। बॉडी पोस्चर अगर पूरा दिख रहा होता तो और स्ट्रांग लग सकती थी। अगर आपकी डेप्थ ऑफ फील्ड अच्छी होती और स्काई में भी डिटेल होते तो ये पिक्चर और अच्छी लग सकती थी, पर नहीं लग रही है। कोई बात नहीं, अगली बार करना ज़रूर। Abhishek Mukherjee, keep doing it, सीखते रहें, बढ़ते रहें। ये पिक्चर है जितेश जी की। अब जितेश जी ने ये मुझे पिक्चर भेजी है, ठीक ठाक एक्सपोजर है, पर मैं आपको एक राय देने की कोशिश करूंगा कि आप ओवर प्रोसेसिंग मत करो। ये पिक्चर ओवर प्रोसेस्ड है। पिक्चर को डार्क पोस्ट प्रोडक्शन में बनाने की कोशिश मत करो। ये पिक्चर आप डार्क बनाने की कोशिश कर रहे हो, शायद कुछ मूड ऐड करने की कोशिश कर रहे हो, वो ऐड नहीं हो रहा। एक पिक्चर का एक्सपोजर होता है जो आप कैमरा में कंट्रोल करते हो, एक पिक्चर का एक्सपोजर होता है जो आप पोस्ट में करते हो। पिक्चर को डार्क बनाना, कॉन्ट्रास्ट लाना इज़ अ डिफरेंट थिंग, और पिक्चर को डार्क कर देना इज़ अ डिफरेंट थिंग। ये हुई टेक्निकल बात। और दूसरी बात आती है कि इस पिक्चर में कुछ भी नहीं है, there is nothing interesting in this picture, कोई कहानी नहीं है, कुछ नहीं है। तो मतलब ये पिक्चर कोई भी खींच सकता है ना। और अपने आप से ये क्वेश्चन हमेशा पूछो कि इस पिक्चर में ऐसा क्या है, क्या स्पेशल है कि जो ये पिक्चर मैं किसी के साथ शेयर करूं, किसी को दिखाऊं। क्योंकि आपकी पिक्चर अगर कोई और खींच सकता है या वो पिक्चर रिप्रोड्यूस हो सकती हो सकती है या उसमें कोई ऐसा एलिमेंट नहीं है, तो वो पिक्चर बेकार है, उसका कोई यूज़ नहीं है।
आप पिक्चर में कुछ अपना इनपुट दो, आप अपना एज अ फोटोग्राफर कुछ अपनी सोच डालो, अपना आइडिया डालो, अपना एक व्यू पॉइंट डालो, वो बहुत ज़रूरी है। तभी आप स्टैंड आउट कर पाओगे, तभी आप आगे बढ़ पाओगे, नहीं तो कुछ नहीं होगा। आप ऐसी थर्ड क्लास पिक्चरें खींचते रहोगे और वहीं के वहीं खड़े रहोगे। इसके बाद आती है ये वाली picture, the boy with 16 megapixel. वाह वाह वाह, ये पिक्चर बहुत बहुत स्ट्रांग है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस पिक्चर की है कि कलर्स बहुत अच्छे आ रहे हैं, कॉम्पोजिशन बहुत अच्छा है, एंगल ऑफ व्यू बहुत अच्छा है, जिस एंगल से ये पिक्चर ली गई है बहुत अच्छी लग रही है। और ये पिक्चर मानो या ना मानो आपको रोकेगी ज़रूर, और जब आपको कोई पिक्चर रोक लेती है तो उस पिक्चर में कुछ ना कुछ जादू हो रहा होता है, कुछ ना कुछ हो रहा होता है जिस वजह से वो आपको रोकती है और आपको सोचने के लिए मजबूर करती है। और ये पिक्चर वो काम बखूबी कर रही है। तो आप खुद सोचिए और अपने आप से पूछिए कि ये पिक्चर अच्छी है या नहीं है। ये पिक्चर अच्छी है, आपको रोका या नहीं रोका? रोका। तो फाड़ो पिक्चर है भाई, keep doing it. The boy with 16 megapixel camera या मेगापिक्सल फोन है, जो भी है भाई, हमें टूल से कुछ नहीं लेना देना, हमारा फाइनल रिजल्ट अच्छा होना चाहिए और वो ये रिजल्ट है। इसके बाद आती है हमारे पास ये पिक्चर हुमायूं टूम की है, पीवी कैप्चर्स। भाई अपने आप से पूछो कि ये पिक्चर कितनी बार कितने लोगों ने इसी एंगल से ली है। आपने क्या करा है इस पिक्चर में? कुछ नहीं करा है, आपका कोई भी इनपुट नहीं है, आपने भी वही करा जो सब लोग कर रहे हैं। आप फोटोग्राफर हो, आप क्रिएटर हो, आप आर्टिस्ट हो, कुछ सोचो, उस जगह पर जाओ, कुछ डिफरेंट एंगल ढूंढो, कुछ डिफरेंट देखने की कोशिश करो, कुछ डिफरेंट कैप्चर करने की कोशिश करो, तभी आप कुछ सीख पाओगे, तभी कुछ आप लोगों को बता पाओगे कि आपकी सोच क्या है। क्योंकि एक फोटोग्राफर अपनी सोच को अपनी तस्वीरों के द्वारा आपके सामने लेकर आता है और आपकी सोच है कॉपी कैट वाली। तो कॉपी कैट वाली सोच को पीछे रखो, देखो औरों के काम को देखो और उससे सीखो कि यार सब ऐसी पिक्चरें कर रहे हैं तो मुझे ऐसी पिक्चर नहीं करनी है, मैं उसी जगह पर जाऊंगा लेकिन कुछ अलग लेकर आऊंगा, वो अलग लेकर आओ, तभी आप कुछ कर पाओगे। इसके बाद आते हैं भाई हम अगली पिक्चर पर। अगली पिक्चर है हमारी बॉय फ्रॉम VNS, यानी कि वाराणसी से। अब इन भाई ने मुझे बहुत सारी पिक्चरें भेजी। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, no doubt 70 to 80% of pictures बहुत अच्छी थी, बहुत कंट्रोल्ड पिक्चर्स हैं, आपकी कंपोजिशन अच्छी है, आपकी लाइटिंग अच्छी है, आपका पोस्ट प्रोसेसिंग अच्छी है, सब कुछ अच्छी है। लेकिन मैं आपको एक राय देना चाहूँगा और बाकी लोगों को भी राय देना चाहूँगा कि जब भी आप अपनी पिक्चर्स खींच लेते हो तो आप खुद डिसाइड करो कि आपको उसको ब्लैक एंड वाइट में रखना है या कलर में रखना है।
आपने क्या करा है? मोस्ट ऑफ योर पिक्चर्स मैंने जो देखी हैं उसमें आप हमेशा दो ऑप्शन दे रहे हो, जैसे ये कलर का ऑप्शन दिया और एक ब्लैक एंड वाइट का ऑप्शन दिया। ये पता है क्या दिखाता है? ये सिर्फ ये दिखाता है कि आप कंफ्यूज्ड हो, आप खुद कंफ्यूज्ड हो, आपको खुद नहीं पता है कि आपको चाहिए क्या या आप क्या दिखाना चाहते हो। कभी भी आप एक ही पिक्चर के दो ऑप्शंस किसी को भी मत दिखाओ, ना सोशल मीडिया पे ना अपने क्लाइंट्स को, किसी को नहीं दिखाने। आप डिसाइड करो कि आपको किस तरह से अपनी पिक्चर को प्रेजेंट करना है, चाहे वो ब्लैक एंड वाइट है चाहे वो कलर है। लोगों को सिर्फ इतना ही लगेगा कि आप खुद कंफ्यूज्ड हो और आप लोगों को भी कंफ्यूज कर रहे हो। ना वो इस चीज़ को समझ पाएंगे ना उस चीज़ को समझ पाएंगे। बी सेलेक्टिव, जो आप दिखाओगे लोग वही देखेंगे। डोंट गिव मी चॉइस कि मैं इसको कलर में देखूं या ब्लैक एंड वाइट में देखूं। आप अपनी चॉइस मेरे ऊपर थोप दो, फिर मैं वही देखूंगा जो आप देख रहे हो। तो इसी के साथ आज की जो फीडबैक वीडियो की पिक्चर्स हैं वो यहाँ पर ख़त्म होती हैं। आप लोग Photography करते रहो, आगे बढ़ते रहो, चीज़ों को सीखते रहो। मेरा सिर्फ इतना सा उद्देश्य है, मैं यहाँ पर बैठा हूँ सिर्फ आपको गाइड करने के लिए, आपको बताने के लिए कि आप कहाँ जा रहे हो सही और कहाँ जा रहे हो गलत। आप अपने काम से नहीं सीखते, आप दूसरों के काम से भी सीखते हो, दूसरों की गलतियों से भी सीखते हो। और अगर आप वो सारी चीज़ें सीखना चाहते हो तो आप ज़रूर जाकर, ये मेरी प्लेलिस्ट है फीडबैक वीडियोस की, जिसमें बहुत सारे वीडियोस हैं जिसके ऊपर फीडबैक दी गई है, Tips दी गए हैं। पूरी प्लेलिस्ट चेक करो भाई साहब, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और अगली बार आपका दिल करे तो आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो इसी के साथ समाप्त करते हैं हम आज का ये फीडबैक वीडियो। मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में। Till the next time, take care, bye bye and जाओ जाओ, लेकिन वापस जरूर आओ। फीडबैक में पार्टिसिपेट करना है ना, तो जरूर आना। <laughs>